आज लेकर के आया हूं एग्जाम पेपर कैसे अटेम्प्ट करें, क्योंकि इसमें बेसिक मिस्टेक्स होती हैं। ये जो मिस्टेक्स हैं इनकी वजह से आपके 5 से 10 नंबर का फर्क वैसे ही आ सकता है, नॉर्मल तरीके से ही फर्क आ जाता है कि आप करके आए हैं, जितने का मार्क्स का करके आए हैं उसमें 5 7 10 नंबर कम आ जाते हैं और कुछ के उतना ही करने पर 5 7 10 नंबर एक्स्ट्रा आ जाते हैं। पाँच पाँच सात दस नंबर एक्स्ट्रा का मतलब ये नहीं कि आपने किया तो 40 का और आपके 45 नंबर आ जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। लेकिन अगर आपने 40 नंबर का किया है तो हो सकता है आपके 30 आए, किसी के 38 आ जाएं या 39 आ जाएं। तो कैसे पॉसिबल होता है, ये सारी चीज़ें क्या हैं, तो उसके लिए मैंने ये एक छोटी सी वीडियो बनाई है जिसके अंदर आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी कि कैसे अटेम्प्ट करना है, कुछ बेसिक चीज़ों का क्या ध्यान रखना है। तो सबसे पहली, पहला जो पॉइंट है इसके अंदर, सबसे पहला जो बेसिक चीज़ है वो ये है कि जो भी कुछ आप लिखेंगे पेपर के अंदर, जो कॉपी है आपकी उसके अंदर जो कुछ भी आप लिखना है उसमें आपको जो चेक करने वाले हैं, जो इवेलुएटर हैं यानी जो एग्जामिनर हैं, उनके लिए इजी चीज करनी है कि उनके लिए चेकिंग इजी हो। ठीक है, सबसे पहली लाइन, ये टैग लाइन है कि उनके लिए आपको इजी रखनी है चीजें, उनको बहुत ज्यादा चीजें मेहनत ना करनी पड़े देखने के लिए कि क्वेश्चन नंबर क्या है, ये क्या है, ये क्या लिखा है, क्या, ये सारी चीजें ऐसा ना करना पड़े। तो सबसे बेसिक चीज यही है कि उनको आपको ईजी करना है कि उन वो चेक आसानी से कर सकें आपके क्वेश्चन को। ठीक है, तो शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट मैं बताता हूं आपको, कोई भी पेपर आपको मिले, फिजिक्स ही नहीं कोई भी पेपर मिले, तो सबसे पहला काम आपका होगा कि पेपर मिलने के बाद उसको बिल्कुल आप बंद कर दें। ठीक है, पेपर मिलने से पहले आप, पेपर मिलने से पहले ये काम पेपर मिलने से ठीक पहले करना है आपको। 30 सेकंड, 40 सेकंड, 50 सेकंड या 60 सेकंड तक ये काम करना है कि आपको लंबी लंबी सांसें लेनी है और अपने आप को रिलैक्स करना है। ठीक है, अपने आप को पूरी तरह से रिलैक्स करना है, लंबी लंबी सांसें लें ताकि आपके अंदर ऑक्सीजन जाए और आप रिलैक्स हो जाएं, बिल्कुल ब्रेन आपका स्थिर हो जाए चीज़ों को ग्रहण करने के लिए कि हमारे पास क्या क्या है। क्योंकि देखिए, आपने जो चीज़ पढ़ लिया वो यहाँ है सारा, ठीक है, आपके दिमाग में सब कुछ है। प्रॉब्लम क्या है कि वो कैसे निकलेगा। तो अगर आप हैप्जर्ड होंगे, यानी आप जो है प्रॉब्लम में होंगे या आप संतुलित नहीं होंगे, तो क्या होगा, वो यहाँ से नहीं निकल पाएगी चीज़ें, सारी चीज़ें नहीं निकलेंगी। ठीक है, कुछ याद आएंगी, कुछ भूल जाएंगे, तो आपको बैलेंस रहना है। उसके बाद जब पेपर मिल जाए आपको, तो पेपर पढ़ें आप ध्यान से, बहुत ध्यान से पेपर पढ़ें कि क्वेश्चन क्या-क्या आए हुए हैं। ठीक है, हो सकता है उनमें कुछ क्वेश्चन ऐसे हों कि जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करने वाले हों, उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान न दें कि ये प्रॉब्लम, ये क्वेश्चन हमें प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, उसको पढ़ना शुरू कर दें, ऐसा ना करें। क्वेश्चन वो वाले देखें सबसे पहले जो आपको आते हैं। ठीक है, उन क्वेश्चन को पढ़ करके अपना मोराल बूस्ट करें पहले कि ये क्वेश्चन तो मैं कर ही लूंगा।
उसके बाद जब आप अटेम्प्ट करें क्वेश्चन को, सबसे पहली चीज़ कि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि कॉपी जो मिली है, मान लेते हैं कि ये कॉपी है आपकी, इस कॉपी में ये पेज है, ये पेज है, क्या करते हैं कि आधी लाइन इधर खींच लेते हैं और आधी लाइन इधर खींच लेते हैं और छोटा सा गैप बना लेते हैं बीच में, ठीक है। तो एग्जामिनर बिल्कुल क्लियरली समझता है कि ये क्यों किया गया है, ठीक है। ये लेफ्ट साइड की बात समझ में आती है, लेकिन राइट साइड की बात बिल्कुल समझ में नहीं आती। इसलिए सबसे पहली मिस्टेक ये बिल्कुल ना करें कि राइट साइड में भी लाइन खींचे और अब आपको कि हम तो इसके बीच में लिखेंगे, ऐसा नहीं। आप लेफ्ट साइड की इसलिए खींचते हैं क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर लिखना है आपको, इधर क्या लिखना है, कुछ नहीं लिखना, तो इधर लाइन ना खींचे, पहली बात। दूसरी बात, अब जो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करेंगे उन क्वेश्चंस का नंबर सही से लिखें। जैसे आपके पहले क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आता है, उसके अंदर आपके ए बी सी डी ऐसे करके बारह पार्ट होते हैं ये, है ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड कहें तो ये बारह पार्ट हो गए। बारह में से आपको दस पार्ट करने हैं, बारह में से दस पार्ट आपको करने हैं। तो इसमें भी एक मिस्टेक कई बार हो जाती है कि पहला क्वेश्चन आपको दस करने हैं, दस में क्या करते हैं आप कि पहला क्वेश्चन मान लेते हैं आपने ये छोड़ दिया और ये छोड़ दिया, ठीक है, दस करने चूंकि दो छोड़ने ही है आपको, तो आपने ये छोड़ दिए, तो क्या करते हैं आप, आप लिखते हैं कि पहला क्वेश्चन का पहला, दूसरा पहले क्वेश्चन का सेकंड, इसको बना देते हैं, इसको बना देते हैं सेकंड, क्योंकि सेकंड आपने किया नहीं, थर्ड फोर्थ फिफ्थ कंटिन्यूएशन में दस लिख देते हैं। ऐसे नहीं लिखना है, जो अटेम्प्ट किया है उसका नंबर लिखना है। सी किया है या थर्ड किया है तो थर्ड लिखें या सी लिखें, जो भी है आपका, ठीक है। सेकंड नहीं किया है तो उसको सेकंड ना बनाएं, फोर्थ नहीं किया है फिफ्थ किया है तो फिफ्थ ही लिखें यहां पर, ठीक है। सिक्स्थ किया है तो सिक्स्थ ही लिखें, ठीक, क्लियर बात ये। उसके बाद कुछ क्वेश्चन इस पहले क्वेश्चन में तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन होता है मल्टीपल चॉइस, एक क्वेश्चन होता है वन लाइन या टू लाइन लिखने का, और तीसरा क्वेश्चन होता है fill in the blanks type का। तो जो फिल इन द ब्लैंक्स हुआ, ये एक लाइन या दो लाइन लिखने वाला हुआ, उसमें तो आप कोई दिक्कत नहीं है, वो तो लिख देंगे आप। लेकिन ये जो एमसीक्यूज वाले क्वेश्चन हैं उनमें भी एक बेसिक मिस्टेक करते हैं, उसको ना करें। वो बेसिक मिस्टेक क्या होती है कि मान लेते हैं कि पहला क्वेश्चन एमसीक्यू था, उसमें ए बी सी डी चार ऑप्शन है, ठीक है, सी आंसर है, तो आपने सी लिख दिया अब, ठीक है, ऐसा ना करें, सी तो लिखें ही, साथ साथ वहां पर सी के सामने ऑप्शन क्या है उसको भी लिखें, ऑप्शन का नाम लिखें। जैसे सपोज कि आपने कहा कि वहां पर धातु लिखा हुआ है, ठीक है, कोई भी ऐसी एग्जांपल ले लेते हैं, धातु लिखा है तो आप वहां उस धातु को भी लिख दें, उस शब्द को भी लिख दें जो उसका आंसर है, और ऑप्शन भी लिख दें, दोनों चीज लिख दें वहां पर, ठीक है। क्योंकि एग्जामिनर जब चेक करेगा तो अगर सी है तो उसको ये देखना पड़ेगा कि सी पर लिखा क्या था और इसका आंसर क्या है, तो उसको बैक जाना पड़ेगा। अगर आपने सिर्फ ये लिख दिया तो उसको देखना पड़ेगा कि ऑप्शन क्या था। अब दोनों चीज लिख दी तो उनको कहीं देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और यहां पर सीधे सीधे आपको मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। एक ये दूसरी चीज कि जो वन लाइन या टू लाइन वाले क्वेश्चन हैं उनमें एक शब्द लिख करके क्वेश्चन आंसर को खत्म ना करें। आप कम से कम एक लाइन या दो लाइन जितनी भी उसके अंदर आती हैं उनको जरूर लिख दें। जैसे डेफिनेशन है, डेफिनेशन के अंदर मैंने बता ही दिया था आपको ऑलरेडी कि उसके अंदर आपको डेफिनेशन लिखनी है, उसका फॉर्मूला लिखना है और उसकी यूनिट लिखनी है, तब कंप्लीट मानी जाएगी, ठीक है। तीसरी चीज इसके अंदर आती है fill in the blanks type की। तो fill in the blanks type में आप क्या करते हैं कि उस आंसर को लिख देते हैं खाली जो उस फिल इन द ब्लैंक्स में आता है, ठीक है, बस इतना लिख दिया। इतना लिखेंगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक अच्छा इंपैक्ट डाला जाए जिससे कि एग्जामिनर के ऊपर अच्छा इंप्रेशन पड़े, उसके लिए आप उस पूरी लाइन को लिखें और बीच में वो गैप छोड़ें और वहां पर उसका आंसर लिख दें, ठीक है। इससे आपका जो इंप्रेशन है वो बहुत अच्छा जाएगा। तो ये पहले क्वेश्चन की स्ट्रेटेजी है आपकी कि पहला क्वेश्चन किस तरह से अटेम्प्ट करना है। दूसरी चीज इसके अंदर जो दो नंबर के क्वेश्चन आएंगे उनमें छह क्वेश्चन होंगे आपके। सेकंड क्वेश्चन होगा इसके अंदर वन से लेकर के और सिक्स तक के होंगे, five and six, seven, seven question होंगे इसके अंदर। इसमें से आपको पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, पांच क्वेश्चन। तो पांच क्वेश्चन जो भी अटेम्प्ट करें, मैं बार बार कह रहा हूं कि जो भी क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करें उसका नंबर सही होना चाहिए। मान लेते हैं आप दूसरा का पहला पार्ट करते हैं तो ऐसे डालें, दूसरे का सेकंड पार्ट थर्ड पार्ट करते हैं तो उसको सेकंड ना डालें बल्कि थर्ड पार्ट है ये, क्वेश्चन नंबर टू है सेकंड का लेकिन पार्ट नंबर थर्ड है, ठीक है। फोर्थ करते हैं तो फोर्थ डालें, टू का फिफ्थ करते हैं तो फिफ्थ डालें और टू का सेवन करते हैं तो सेवन डालें। इस तरह से आपको पार्ट के जो नंबर हैं वो सही डालने हैं, ठीक है। दूसरी, इस चीज़ को अवॉइड करें, बिल्कुल ना करें, क्योंकि इस इससे भी आपका इंप्रेशन खराब हो जाएगा। वो कौन सी बात है, मान लेते हैं कि इस क्वेश्चन के अंदर आपको पहला पार्ट आता है, दूसरा आता है, पांचवा आता है, है ना, ये इस तरह से आता है। मान लेते हैं चार पार्ट आते हैं। अब तीसरा क्वेश्चन है कोई भी, उसके अंदर हालांकि वो इससे अलग मार्क्स के होंगे, लेकिन वहां से आपने कोई क्वेश्चन उठाया, उसका पहला पार्ट, सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट, इनमें से आपको दो पार्ट करने हैं। मान लेते हैं फर्स्ट सेकंड तो आपने थर्ड में कर दिए और थर्ड वाला उठा करके यहां पर लिख दिया, थर्ड वाला उठा करके सेकंड में दिखा दिया कि क्योंकि वो क्वेश्चन पेपर में तो आया है लेकिन वो सेकंड क्वेश्चन में नहीं था, वो थर्ड क्वेश्चन में था। आप भले ही कर दें यहाँ पर, लेकिन वो पकड़ में आ जाता है और इसका इंप्रेशन बहुत खराब जाता है कि आपने एग्जामिनर को चीट करने की कोशिश की है, ठीक है। तो ये काम बिल्कुल ना करें क्योंकि ये पकड़ में आ जाती हैं चीज़ें। तो सेकंड क्वेश्चन समझ में आ गया आपको। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड जो क्वेश्चन है वो दो नंबर के वाला क्वेश्चन होता है, दो दो नंबर के क्वेश्चन होते हैं, पाँच, यानी टोटल दस नंबर के क्वेश्चन इसमें हो गए। और दस नंबर के क्वेश्चन पहले, पहले पार्ट में थे। ये जो पहला पार्ट था, पहला क्वेश्चन था, उसके अंदर भी ये दूसरा क्वेश्चन है। जो पहला क्वेश्चन था उसके अंदर भी टोटल कितने थे, दस क्वेश्चन करने दस नंबर के। इसके अंदर दो नंबर का एक क्वेश्चन है, टोटल दस नंबर के क्वेश्चन हो गए। तो इसके अंदर जो लेंथ है उसकी बात करते हैं कि लेंथ कितनी देनी है। इसके अंदर जो लेंथ है वो कम से कम एक पैराग्राफ होना ही चाहिए, या अगर छोटा ही क्वेश्चन, बहुत छोटा क्वेश्चन है वो इसमें आएगा नहीं, क्योंकि वो तो फिर वो वन वाले, वन मार्क्स वाले क्वेश्चन में पहुंच जाएगा, ठीक है। तो वन पैराग्राफ न्यूमेरिकल भी हो सकता है कोई छोटा, है ना, तो लेकिन एक दो लाइन का क्वेश्चन ये नहीं है दो नंबर वाला, ये कम से कम चार पाँच छः लाइन का क्वेश्चन है, तो इसकी लेंथ का ध्यान रखिए, बहुत छोटा क्वेश्चन ना लिखें। ऐसा भी ना करें कि आप उसमें लिखने को कुछ है नहीं, चार लाइन के बाद कुछ नहीं है और आप सोचें कि इसके अंदर हम पूरा भर दें इसको, ये भी ना करें बिल्कुल भी, ठीक है। तीसरा जो क्वेश्चन है इसके अंदर पाँच नंबर का क्वेश्चन होता है ये, और दो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने होते हैं, ठीक है, यानी टेन मार्क्स का ये भी हो गया टोटल। अब इसके अंदर क्या करना है आपको, इसके ये फुल मार्क, फुल लेंथ क्वेश्चन होते हैं, है ना, जिनको हम कहते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन थे या मीडियम आंसर टाइप, और ये लॉन्ग आंसर टाइप, ठीक है, दीर्घ उत्तरीय जिनको हम कहते हैं। दीर्घ उत्तरीय का मतलब आप समझते हैं कि पूरी डिटेल देनी, जो भी क्वेश्चन पूछा गया है उससे रिलेटेड डिटेल आपकी कंप्लीट होनी चाहिए उसके अंदर, ठीक है। शॉर्ट में कुछ भी नहीं लिखना है, ठीक, पूरी डिटेल में लिखनी है चीज़ें इसके अंदर। अगर न्यूमेरिकल आता है तो न्यूमेरिकल के अंदर क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, न्यूमेरिकल के अंदर ये होता है कि आपने मान लेते हैं कि कोई न्यूमेरिकल आया तो सबसे पहला काम उसमें करना है कि क्या गिवन है आपको ये लिखना है, ठीक है, क्या कैलकुलेट करना है ये लिखना है। तीसरी चीज़ इस, इसके बाद दो चीज़ हो गई, उसके बाद फॉर्मूला लिखना है। यहाँ पर पहले गिवन क्या है, है ना, और क्या कैलकुलेट करना है, क्या किसको फाइंड करना है आपको, और तीसरी चीज़ आप उसके बाद फॉर्मूला लिखना है कि फॉर्मूला, ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। बहुत से क्या करते हैं, फॉर्मूला लिखते ही नहीं है, सीधा उसका आंसर लिख देते हैं। तो सबसे पहले फॉर्मूला लिखेंगे। फॉर्मूला लिखने के बाद भी एक काम और गड़बड़ करते हैं कि फॉर्मूला लिखा, मान लेते हैं कि कोई भी मान लेते हैं एक फॉर्मूला मैं ले लेता हूँ M V square upon R, ठीक है, F is equal to M V square upon R, centripetal force का फॉर्मूला आपको पता ही होगा।
तो इसके बाद क्या करते हैं, सीधे कि आंसर लिख देते हैं कि मान लेते हैं कि हमने कहा कि 12 न्यूटन, इस तरह से कुछ भी आंसर आ गया, ऐसे लिख देते हैं। तो यहाँ पर क्या गड़बड़ हुई है कि जो गिवन में m की वैल्यू थी, v की वैल्यू थी और r की वैल्यू थी, उनको यहाँ पर एक बार दिखाना भी है आपको कि m की इतनी वैल्यू है। अगली लाइन में एक बार यहाँ दिखाना है, m की जगह m की वैल्यू रखेंगे, v की जगह v की वैल्यू रखेंगे और r की जगह r की वैल्यू रखेंगे। एक बार इनको दिखाना भी होगा आपको, ठीक है। तो थोड़ी सी कैलकुलेशन इसके अंदर आपको दिखानी होगी। ऐसा नहीं चूंकि कैलकुलेटर है तो ऐसा नहीं करेंगे आप, ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है इसलिए ऐसा नहीं करेंगे आप, बस ये दिखाया और सीधा आंसर लिख दिया, ऐसा नहीं करेंगे। थोड़ी सी कैलकुलेशन आपको दिखानी पड़ेगी। सबसे पहले ये तो जरूर दिखाना होगा कि m की इतनी वैल्यू रखी मैंने, v की ये वैल्यू रखी और r की वैल्यू रखी, ठीक है। यानी जो भी फॉर्मूला है उसके अंदर इंडिविजुअल वैल्यूज को जरूर दिखाना है अगली लाइन में, ठीक। और लास्ट में इसकी यूनिट भी जरूर लिखनी है, बिना यूनिट के ना छोड़ें, क्योंकि बिना यूनिट के छोड़ने से आपका बिना मतलब में एक या आधा नंबर जरूर कट जाता है, ठीक है। ऐसा बिल्कुल ना करें। इसके बाद चौथा क्वेश्चन भी इसी तरह से है, उसके अंदर भी तीन पार्ट होंगे और दो पार्ट आपको अटेम्प्ट करने हैं, यानी वो भी पांच नंबर का एक क्वेश्चन होगा फोर्थ क्वेश्चन में, और ये भी दस नंबर का हो गया। तो अभी कितना चल रहा है, दस प्लस दस प्लस दस और प्लस दस। ये भी क्वेश्चन सेम है, इसके अंदर भी वन टू थ्री तीन पार्ट हो गए इस क्वेश्चन के भी। तो इसके अंदर भी सेम इसी तरह से है, जैसे तीन तीसरे क्वेश्चन की स्ट्रेटेजी है, सेम इसकी भी स्ट्रेटेजी वही है। इसके अंदर भी आप ध्यान रखें, जो बात उसके अंदर मैंने बताई है सेम इसके अंदर भी वही बात ध्यान रखनी है। पांचवा जो क्वेश्चन है उसके अंदर भी सेम बात है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये भी पांच पांच नंबर के क्वेश्चन है, यानी इसके अंदर भी दस नंबर का आपको अटेम्प्ट करना है। तो one two three four five है ना, यानी इज इक्वल टू फिफ्टी। इस तरह से आपको फिफ्टी मार्क्स का अटेम्प्ट करना है क्वेश्चन, ठीक है। अब यहां पर जो तीन चार पांच क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन की लेंथ या सब चीजें सेम है इसके अंदर। तो इसमें ऐसा ना करें <clears throat> कि फोर्थ क्वेश्चन में मान लो आप मान लेते हैं कि आपके पास क्वेश्चन नंबर वन आता है, सेकंड नहीं आता है, थर्ड नहीं आता है, और पांचवें क्वेश्चन के आपको तीनों आते हैं, ठीक है। तो आपने क्या किया, इसको पांचवें में दिखाया, इसको पांचवें में दिखाया और इसको यहाँ तीसरे में दिखा दिया, जैसे मैंने पहले बताया था। तो ये गलती भी ना करें आप, ठीक है, इस गलती को भी ना करें, क्योंकि ये भी आपकी पकड़ में आ जाएगी और उसके बाद आपका इंप्रेशन खराब हो जाएगा और फिर आपकी छोटी-छोटी गलतियों पर नंबर कटने के चांस हो जाएंगे कॉपी के अंदर, जो एक बार को अवॉइड हो सकते थे। हो सकता है कि एग्जामिनर उन पर भी मार्क्स काटना स्टार्ट कर दे, ठीक है। दूसरी चीज़ ये तो रही अटेम्प्ट कैसे करना है। इसके बाद थोड़ी सी एक, एक दो चीज़ें और हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा, ताकि आपका जो पेपर है वो बहुत अच्छा रहे और उसमें नंबर आपको अच्छे मिले, एग्जामिनर का जो इंप्रेशन है वो अच्छा रहे आपके लिए। उसमें ये और करना है कि मान लेते हैं आपने कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, पहले क्वेश्चन को छोड़ करके, ठीक है, कोई भी क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करते हैं तो उसमें अटेम्प्ट करने के बाद जब कंप्लीट हो जाए, वो क्वेश्चन कंप्लीट हो जाए, उसके बाद कम से कम तीन से चार लाइन जरूर छोड़ दें अगले क्वेश्चन को शुरू करने से पहले, और साइड में उसका नंबर, सही नंबर जरूर डाल दें। उस नंबर का ध्यान रखें, वो नंबर जरूर डाल दें क्वेश्चन का कि ये क्वेश्चन, ये आंसर कौन से क्वेश्चन का है। ठीक है, हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि तीन से चार लाइन जरूर छोड़ें, एक दो ऐसा ना करें एक दो लाइन ही छोड़ें, क्योंकि यहाँ पर मार्क्स देने का भी गैप छोड़ना चाहिए बीच में। ठीक है, एक इसका ध्यान रखना है। दूसरा यह है, ऐसे जरूरी नहीं है लेकिन अगर पॉसिबल हो आपके लिए तो आप जो क्वेश्चन है उनको सीरियल वाइज करें। यानी पहला क्वेश्चन किया है तो उसका पहला पार्ट पहले, सेकंड पार्ट बाद में, फिर थर्ड पार्ट, मतलब जो भी पार्ट आपको करने हैं सीरियल वाइज करें। हालांकि ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर पॉसिबल है तो उनको सीरियल वाइज करें। अदरवाइज ऐसे क्वेश्चन जो जिनका आंसर आपको ठीक से नहीं आता है, ठीक है, ऐसे आंसर, लॉन्ग लॉन्ग आंसर की बात कर रहा हूँ मैं, लॉन्ग क्वेश्चन वाले जो हैं वो बाद में अटेम्प्ट करें, पहले वो सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करें जिनके आंसर आपको बहुत अच्छे से आते हैं। ठीक है, तो उससे भी आपका जो इंप्रेशन है अच्छा जाएगा एग्जामिनर के ऊपर। लॉन्ग आंसर टाइप जो क्वेश्चन है उनके अंदर कोई भी लाइन अगर आपको लग रहा है कि बहुत अच्छी मैंने लाइन लिखी है और ये बिल्कुल सही लाइन है, मान लेते हैं कि आपने दो पेज या ढाई पेज जो भी भर में जितने भी, भी वो क्वेश्चन आया, न्यूमेरिकल नहीं है तो, तो जो भी अच्छी लाइन लाइनें लग रही हैं उन सभी के नीचे अंडरलाइन ऐसे कर दें, है ना, उनके नीचे ऐसे अंडरलाइन कर दें, तो इससे भी आपका जो मार्क्स हैं उनमें बढ़ोतरी होने के पूरे चांस हैं। ठीक है, इसके बाद एक छोटी सी चीज़ और ध्यान रखें, क्योंकि जब आपको कॉपी मिलती है उस कॉपी के अंदर क्या होता है, जो सबसे फ्रंट पेज है बाहर का, उस पर एक केजिंग होती है, है ना, केजिंग होती है। केजिंग का मतलब है कि इसमें वो लिखे रहते हैं कि आपका कौन सा क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन, इसका जो पार्ट है फर्स्ट है, सेकंड है, तो जो जो आपने अटेम्प्ट किए हैं अंदर, है ना, उनके नंबर यहाँ पर लिख दें कि पहले के पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा जो भी किए हैं वो सारे नंबर यहाँ पर लिख दें, है ना। दूसरा क्वेश्चन किया है, दूसरे का पहला किया है, सेकंड किया है, फोर्थ किया है, फिफ्थ किया है, सिक्स्थ किया है, जो भी किया है इस तरह से। तीसरा क्वेश्चन है उसका पहला किया है, थर्ड किया है, ऐसे लिख दें, क्योंकि इनके बाद यहाँ पर मार्क्स लिखने में बहुत आसानी हो जाती है एग्जामिनर के लिए। यहाँ पर वो मार्क्स भर देंगे, अदरवाइज उनको ये भी लिखने पड़ते हैं, है ना, तो इससे उनकी बचत होगी, तो आपके लिए इम्प्रेशन अच्छा जाएगा कि इसने बहुत अच्छा किया हुआ है और यहाँ पर इसने अपने जो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए उनको भी लिखा हुआ है, तो इसको भी ज़रूर लिख दें। ठीक है, तीसरा है, ऐसी पांचवा जरूरी नहीं है अलग अलग लाइन में हो, एक लाइन में भी हो सकते हैं ये, वो आपको कॉपी मिलेगी, आपको आइडिया लग जाएगा इस बात का, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे। साथ में आप जो कॉपी है उसको साफ़ सुथरी रखें, उसको मोड़े मोड़े तोड़े नहीं। बहुत से क्या करते हैं कि उसको मोड़ना तोड़ना शुरू कर देते हैं, पेज को मोड़ा फिर सीधा कर दिया, इस तरह का काम ना करें। कोई भी रफ कार्य आपको करना है उसके लिए आप लास्ट के एक या दो पेज बना सकते हैं और उन एक या दो पेज जो बनाएंगे उनके ऊपर सबसे ऊपर उस पेज पर रफ वर्क लिख दें, ठीक है, उस पेज पर रफ वर्क लिख दें, ऐसे रफ वर्क, ठीक है। और जो भी कैलकुलेशन या कुछ भी आपको लिखना है, जो आपको रफ वर्क करना है उस पर करें और लास्ट में उस पेज पर एक सिंगल लाइन से ऐसे क्रॉस लगा दें, ठीक है। तो ये आपका रफ वर्क हो जाएगा। ऐसा ना करें कि क्वेश्चन के सामने ही रफ वर्क करें, वहाँ ना करें। लास्ट के एक या दो पेज जो भी आप, जितने भी आपको रिक्वायर्ड हैं उतने पेज रफ वर्क के रूप में इस्तेमाल करें और उसके बाद एक लाइन से उसे काट दें, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये पेपर अटेम्प्ट करना है और जैसे ही आप कंप्लीट करेंगे ये सारी चीज़ें, अपनी राइटिंग जो है उसको भी साफ़ सुथरी रखनी है, उसमें भी ऐसा ना करें कि जो है गंदी संदी राइटिंग हो, ऐसा ना करें, थोड़ी साफ़ सुथरी राइटिंग रखें ताकि पढ़ने में आसानी हो, ठीक। तो ये सारा था जिसके अंदर आपको ये हमने आइडिया दिया कि किस तरह से आपको पेपर को अटेम्प्ट करना है, किन किन बातों का ध्यान रखना है। ये सारी वो बातें हैं जो आपके पाँच सात नंबर का डिफरेंस आसानी से पैदा कर देती हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये छोटा सा एक हमारा वीडियो, इसको देखें और इसका बहुत अच्छे से आकलन करें कि हमें क्या-क्या बात ध्यान रखनी है, उनको ग्रैब करें और जब एग्ज़ाम आपका हो तो इसको अप्लाई करें। तो हमारा ये लेक्चर कि एग्ज़ाम पेपर कैसे अटेम्प्ट करें यहीं पर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट लेक्चर में जो हमारा होगा जिसके अंदर हम, अ, प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व कराएंगे, उसके बारे में आइडिया देंगे कि कैसे कैसे लिखना है, ये क्वेश्चन है तो इसमें कितनी लेंथ होनी चाहिए और इसमें क्या-क्या लिखना है, वो सारी चीज़ें हम नेक्स्ट लेक्चर में बताएंगे। तो तब तक के लिए thank you very much. हो गया।